कर दोस्तो क्यार मार्केट गुरुकुल में आप सभी का तहद उसे स्वागत है आज की डेट है 21 ऑफ जून 2019 और आज के जो प्री ओपन के हम लोगों के दोसरा है बजाज फाइनांस का इविल शो यू द फिंग यह हमारा प्रीमियम टेलेग्राम चानल है प्रीमियम टेलेग्राम चानल में देख सकते हैं आप 21 ऑफ जून के दो ही स्टाउक ते तीस यह और बजाज फाइनांस अभी कल की पिर में बात करूँ कल थोड़ा वीडिय किया था ट्रेडिंग नहीं की है ड्यू टू पर्सनल कमिट्मेंट्स लेकिन स्टॉक्स रिकमेंट्स जरूर किये थे दिखा देता हूँ मैं वह स्टॉक्स आपको एक था एक्सिल बैंक और दूसरा था टाटा स्टील तो टाटा स्टील के अंदर महां पर कोई मून ही बना लेकिन एक्सिल बैंक में कफे अच्छा मूब बना था उसने टार्गेट भी जिया था यह उसने मतलब यहां पर एक बार ब्रेक आउट देने के बाद फिर रिजेक्शन और फिर टार्गेट वन इजीली स्मूठली अच्व किया था लगबग उसने रूपीस का गेन मतलब क कि इस सेलिंग डायरेक्शन में दिया था चानल पर क्लियर कट मेंशन भी कर दिया था लेकिन परस्नली ट्रेड नहीं किया थे प्या मतलब कि उसके अंदर दूसरा जो था अभी मतलब आज के जो स्टॉक्स है यहां पर दिख रहा है तो अभी मतलब कि यदि यह क्रिटिकल जोन को प्रपर दी उपर की डायरेक्शन में ब्रेक करेगा और फिर मतलब उसको उपर जाएगा उसको तो मतलब पहला उसका 92 का और फिर 2300 का टारगेट यहां पर देखने को मिल रहा है ओके मतलब उस पर कैसा है क्रिटिकल जोन के उपर सस्टेंड करेगा फिर वी निड़ तो टेक देशिज़न या फिर ऐसे भी होगा कि क्रिटिकल उनको डॉंसाइड में ब्रेक करने का दिव तो थोड़ा करेक्शन आएगा उसके अंदर जो जो हेवी बाइंग हुई है तो वो बाइंग से निकल के वो अपना करेक्ट हो सकता है तो वो भी एक अगें केस है अभ दूसरा फिर यहां पर जो है स्टॉक डैडिज बजाज फैनान्स स्टेम चीज है कल मार्केड उपर ही गया तो सारे स्टॉक के अंदर अप्ट्रेंड ही है ओके बजाज फैनान्स भी अभी देखना आहम होगा कि वो जो उतका 3574 से लेके 3587 तका लेका जो तो फिस इसाब से वहां पर रियाक करता है एक़ॉडिंग लिए हम लोगों को वहां पर डिशजन लेता होगा तो चलिये दोस्तों इनको थोड़ा सा ट्रैक करते है इनन लाईव मार्केड इनको यजी प्रॉपरली कुछ प्राफरली स्ट्रेडिंग सेटप हिनके अंदर मिलता है तो विल ट् तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यह टाटा कंसल्डंसी टीसी एस और बजाज फाइनांस का चार्ट है मैं वन बाइवन आपको एक्प्लेन करता हूं कितना प्रॉपरली उसने मतलब कि रिस्पेक्ट किया है क्रिटिकल जोन को क्रिटिकल जोन के नीचे से मतलब उपर पहला कंडल था पहला कंडल इस नौट एकंडल उसके बाद उपर आया है यहीं से मतलब उसने रिजेक्शन लिया है मतलब एडवांस टेटर सेट प्रॉम्ठी लेवल यह वाले लेवल से एडवांस टेडर सेलिंग के लिए बैच सकते हैं और जिनको मतलब कि उसको ब्रेक ह कि जो होने देना है after breaking यहां पर कही को कि को सेल करना है तो धैकान सेल ओर ही और स्पीर मतलब यह जो ऊपर वाले चीज इसमें ड від Ira यहां पे जनों ने सेल किया है, so that over here it has achieved the target number one, तो मतलब कि उसके बाद भी मतलब वो थोड़ा sideways ही गया है, थोड़ा सा momentum slow आया था, और वो मतलब पूरा slow ही रहा है, तोची है, okay, और फिर यदी मैं इदर की बात करू, Titan की, so यह Titan हम लोगों ने live market में दिया था, इसने आप देख सकते हैं, मतलब की बजाच फाइनास ने जोन के ऊपर ही ओपन हुआ है, जोन के ऊपर ही खुला है, so it is not the proper trade to take the entry in बजाच फाइनास, उसके बाद वो मतलब का continuous यही जोन में यहां पे अंदर रहा है, और फिर यहां पे फिर से उपर जाके फिर निचा आए, मतलब continuous उसने वो साइडवेज ही momentum उसने दिखाया है, कही पर भी उसमें properly volume वगर नहीं आए है, at the time of the breakdown, पुरों volume सी उसके अंदर dried volume थे, so one can avoid the entry in बजाच फाइनास, यहां पे भी मतलब इतना खास नहीं था वो breakout फूरा फिर zone को, actual zone को breakout जो मिला है, वो यहां मिला है, so यहां पे you can take the entry, but यह थी छोड़ा सा shorter time frame आप देखते हैं, बजाच फाइनास का, तो बजाच फाइनास के अंदर यह candle अंदर आने के बाद, this is a breakout candle और फिर उसके बाद वो उपर गया है, लेकिन इस इस अ कुरूशल रेजिस्टन्स लेवल फॉर दे स्टॉच, तो उस पे ही उसमें रेजिस्टन्स लिया है, और रेजिस्टन्स लेके फिर नीचे आया है, तो मतलब यहां पे यह entry लेते थे, तो एक minute सा stop loss आपका बाइंग साइड में हीट होता था, in terms of the बजाच फाइनास, तो यही होता है, मतलब की properly price action, मतलब कभी-कभी नहीं समझता है, कभी-कभी you can utilize accordingly, तो मतलब की that is the case की, आपके फिर stop losses वगरे hit हो जाते हैं, तो that is, फिर मतलब वहां पे आपको थोड़ा सा cautious भी रहना होता है, वेन यू आ टेकिंग दा ट्रेड, यहां पे यह जो ट्रेड है, just a minute, यह यह टाइटन का दिया गया था, यह stock यहां पे टाइटन का लेवल भी, बाइंग लेवल भी मेंशन किया गया था, clear cut 1309 तक उसको बाइ करना था, तो आफ्टर उसने बाइंग opportunity दी है, और बोला भी गया था कि partial quantity का profit यहां पे भूप कीजे, तो मतलब profit partial 4 रूपीज का अगभग profit उसने दिया है, 4, 4, 4, 4 रूपई का profit और उसके बाद फिर वो नीचे आया है, फिर नीचे जैसे आया है, नहीं break कर रहा था, so you can exit over here, तो यही candle उसको break नहीं कर पा रही थी, okay, so this is the pure price action, नहीं करते हैं, तो फिर वो आपको मतलब तूरा reverse में लेके जाएगा, और reverse भी देखते हैं, तो काफी reverse वो है, तो ऐसे trades यहीं आप लेते हैं, in terms of the intraday trading, so that is, फिर they are the bunty or bubbly for the intraday trading, तो कि आपको वो फिर चूना लगा के चले जाएंगे, right, so such kind of the setup, जहां पे आप प्रॉपर्ली प्राइड एक्शन को identify नहीं कर रहे हो, और फिर वहां पे उनको ही let them to hit your stop losses, let them to take your profit, so they are the bunty bubbly in terms of the intraday trading, intraday trading के bunty और bubbly यही है, तो चलिए उमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आया हो, आशा करता हूँ, चलिए, thank you for watching this video, God bless you.